सऊदी अरब के नागरिक अब बिना वीज़ा के ही तजाकिस्तान के लिए ट्रैवल कर सकते हैं और वहां 30 दिनों तक रह सकते हैं। तो यदि आप भी तजाकिस्तान जाना चाहते हैं तो आप बिना वीज़ा के ही सऊदी अरब से तजाकिस्तान के लिए ट्रैवल करके जा सकते हैं। 29 नवंबर से सिंगापुर के लिए भारत से रोजाना बेसिस पर छः फ्लाइट को मंजूरी मिल चुकी है। दिल्ली, मुंबई और चेन्नई इन तीन एयरपोर्ट से टोटल छः फ्लाइट को ऑपरेट किया जाएगा। इन फ्लाइट से भारतीय पैसेंजर सिंगापुर के लिए ट्रैवल करके जा सकते हैं। अभी फ़िलहाल एयरलाइन कंपनियों के बारे में जानकारी शेयर नहीं की गई है कि ये फ़्लाइट किन कंपनियों द्वारा ऑपरेट की जाएंगी। ऐसी उम्मीद जताई जा रही है कि एक से दो दिनों में ये भी क्लियर हो जाएगा और फ्लाइट की बुकिंग भी शुरू कर दी जाएगी। सूत्रों से मिली जानकारी के अनुसार सभी वैक्सीनेटेड लोग कुछ एप्लीकेशन प्रोसेस के द्वारा ही सिंगापुर जाने की अनुमति प्राप्त कर सकते हैं। यूके की गवर्नमेंट ने भारत में बनी कोवैक्सीन को मान्यता दे दी है। अब आप कोवैक्सीन लगवाकर अगर यूके के लिए ट्रैवल करते हैं तो वहां पर अब आपको क्वारंटीन में नहीं रहना होगा। इसके साथ ही कनाडा की गवर्नमेंट ने भी 30 नवंबर से भारतीय वैक्सीन कोवैक्सीन को अपने अप्रूव्ड वैक्सीन लिस्ट में शामिल कर लिया है। इसका मतलब है कि अब यदि आप कनाडा के लिए भी ट्रैवल करके जाते हैं तो वहां पर आपको क्वारंटीन में नहीं रखा जाएगा। यानी कि अब 30 नवंबर से भारतीय यात्री कनाडा और यूके के लिए बिना क्वारंटीन हुए ट्रैवल कर सकते हैं।